Hello friends, welcome my YouTube channel Seema ji के Kitchen Vlog में आप सभी का स्वागत है। तो चलते हैं फ्रेंड्स कुछ बनाने टेस्टी टेस्टी। तो स्टार्ट करते हैं बनाना फ्रेंड्स। आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स। तो अभी हम बनाने वाले हैं matar पनीर। तो स्टार्ट करते हैं बनाना। बैक कैमरे से दिखाती हूँ मैं आप सभी को सब कुछ। तो फ्रेंड्स सुबह सुबह बनाना स्टार्ट कर दिए हैं matar पनीर और ये है ऑयल मैं डाल दी हूँ कढ़ाई में और इसमें तेज़पत्ता, सूखा मिर्च, ये सब, यह लौंग, इसका तड़का है और इसमें प्याज डालकर थोड़ा थोड़ा भून लिए थे। उसके बाद इसमें डाले हैं मटर। मटर मटर को भी थोड़ा थोड़ा भूनने के बाद फिर हम गरम मसाले और गार्लिक, हरी मिर्च, ये सब मैं ग्राइंड की हुई थी, वो मसाले मैं डाल दी हूँ। उसके बाद फिर मैं इसमें डाली हूँ थोड़ा सा गोल्डी डाल दे रही हूँ, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, इसको इसमें डालकर मिक्स कर लिए और नमक डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार। और ये जो बचा हुआ था मसाले उसको भी थोड़ा सा पानी डालकर इसमें डाल दी हूँ। मसाला जब तक भुन रहा है तब तक हम इसमें हम टमाटर को भी ग्राइंड कर लेंगे। एक बड़ा टमाटर कट कर ली हूँ, उसको ग्राइंड कर ले रही हूँ। और ये जब तक मसाला भुन रहा है और ये है पनीर जो सामने रखा हुआ है, तो इस पनीर को भी काट करके मैं रख ली थी पहले ही। और फ्रेंड्स मेरा वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें फ्रेंड्स। तो ये देखिए हमारा ग्राइंड हो चुका है, मसाले भी भून चुके हैं और इसमें हम डाल दे रहे हैं ये टमाटर की प्यूरी। इसको डालकर इसको भी थोड़ा थोड़ा हम भूनेंगे, जब तक ये भून रहा है तब तक हम तो जब तक ये मसाले भून रहा है तब तक हम इसमें प्यूरी डाल दिए हैं और इसको डाल करके थोड़ा पानी डालेंगे भुनने के बाद और उसमें हम मिक्स कर देंगे अच्छे से। जब तक ये पक रहा है तब तक कुछ और भी हम कर लेते हैं फ्रेंड्स। आप लोग वीडियो पे बने रहना लास्ट तक। तो फ्रेंड्स जब तक ये मसाले भून रहा है तब तक मैं धनिया पत्ती है जो इसको भी धुल कर और काट कर रख ले रही हूँ ताकि इसमें ये जब मसाले भुन जाए तो इसमें मैं पनीर डालूँ और साथ में ही वो धनिया पत्ती भी डाल दूँ। तो उसकी तैयारी मैं करके रखी हुई हूँ और ये मसाले भुन रहे हैं। ये देखिए ये मटर भी लगभग हो गया है, मतलब हल्का हल्का कच्चा जैसा है, पक गया है ये मटर भी। ये मसाले को भूनने के साथ ही ये पक जाता है और थोड़ी सी मसाले को भूनने के साथ हम चीनी डालेंगे जिससे स्वाद काफ़ी अच्छा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बच्चे आ गए थे, थोड़ा सा शोर मचाए थे। और आप लोग कैसे हो फ्रेंड्स, आप लोग ज़रूर बताना। और ये मसाले भून चुके हैं तो इसमें मैं पनीर को डाल दे रही हूँ और पनीर को डाल करके इसको भी मैं थोड़ा थोड़ा मिक्स मतलब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद हल्के हल्के भून गया है, उसके बाद हम डाल रहे हैं इसमें तो ये मसाले भून चुके हैं और इसमें डाल दे रही हूँ। थोड़ा सा पानी डालेंगे और आपको पसंद हो ग्रेवी तो पानी डालें और नहीं पसंद हो तो ना डालें। ऐसे भी अच्छा लग, लगता है, मिक्स कर देंगे हम। हल, एकदम मध्यम आँच पे इसको थोड़ा थोड़ा पकाएँगे और ये हो चुका है हमारा पनीर की matar पनीर तैयार हो चुका है। तो ये देखिए थोड़ा मैं पानी डाल दे रही हूँ। पनीर वाली थाली में ही डालकर डाली हूँ ताकि ये अच्छे से मतलब जो भी पनीर का था वो टुकड़ा वो भी आ जाए इसमें। तो ये डाल दे रही हूँ धनिया पत्ती ऊपर से। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना टेस्टी टेस्टी दिख रहा है। थोड़ा थोड़ा पकाएँगे, उसके बाद फिर हम उतार देंगे इसको खाने के लिए तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। किसको किसको खाना पसंद है आप matar पनीर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो एक लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। और न्यू है वीडियो पे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड। तो ये देखिए पनीर तैयार है सर्व करने के लिए, बिल्कुल रेडी हो चुका है। हमें थोड़ा ग्रेवी चाहिए था, इसलिए मैंने इसमें पानी डाला है। आपको अगर ग्रेवी नहीं चाहिए तो ना डालें फ्रेंड्स। तो ये देखिए कितना टेस्टी टेस्टी डिश तैयार हो चुका है और ये देखिए दूध भी गर्म हो चुका है। तो मिलते तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, bye.